कि लाज 10 की इंगलिस का मोस्ट इंपोर्टन ऐसे है माई मतर का और देखे इसका ट्रांसलिशन और ट्रांसलिशन को समझने के लिए आपको सारी मिनिंग इसके याद होने चाहिए तो इसमें पहली हेडिंग दे रखी है इंट्रोडक्शन कोई सारी हेडिंग है मिलेंगी आप में पढ़ती हूं प्रेजेंट का इंडेंट सेंटेंस है सब्जेक्ट अगर पिलॉरल होता तो बर में ऐस नहीं आता है पी वनेगा सेंटेंस प्रेजेंट के इंडेंट का आई रीड में पढ़ती हूं इन 10 क्लास 10 क्लास में माई मदर इज अनीता गुपता मेरी मां का नाम अनीता गुक्ता है आगे हैं C is educated बहर पड़ी लिखी है यह PC बोईस है जब भी फोर्म के बाद में बरकी थठों मा जाती है तो वह होता PC बोईस C is educated बहर पड़ी लिखी है यह सिक्षित हैं I am her eldest daughter मैं उनकी सबसे बड़ी eldest का मतलब होता सबसे बड़ी इसको बोलते हैं superlative degree I am her eldest daughter मैं उनकी सबसे बड़ी क्या हूँ वेटी हूँ यह daughter हूँ आगे है C loves वह प्यार करती है देखिए subject के बाद में फिरसा बरकी पेश्वमा यह S तो वह प्यार करती है मी मुझ से very much बहुत ज़ादा एसा कौन बता रही है एसा बता रही है राद हुटा किसके बारे में अनीता हुटा के बारे में उनकी मा है next वाली heading है trace and behavior उनकी जो trace और बेवार है वो कैंसा है she is a religious lady वह एक धार्मिक औरत है वह एक धार्मिक लेडी है औरत है who जो who का मतलब देखी conjunction के रूप में आया यहां पर इसका मतलब निकलेगा जो नहीं तो इसका मतलब कौन भी होता है portion word के अंदर who का मतलब होता जो यह आया conjunction के लिए conjunction का मतलब होता जब दो sentence को कोई word जोडता है उसको बलते है conjunction इसका मतलब कोन भी होता है who जो विजवास रखती है इन simple simple रहने में simple living मतलब simple रहने में विजवास रखती है and high thinking और बड़ी सोच में विजवास रखती है कोन अनीता गुपता आगे है c is very simple बहे बहुत ज़्यादा क्या है simple है c wears बहे पहनती है subject के बाद में बर्मा आगिया s बहे पहनती है a sari तो इसको बलेंगे sari English में और Hindi में क्या होता sari तो वो एक sari पहनती है and a blouse और क्या है blouse पहनती है c uses बहे इस्तेमाल करती है a soul इसको बलेंगे soul in winter सर्दियों में दो सर्दियों में क्या है soul उड़ती है हर dress उनकी जो dress है is always वो हमेशा praised वो रहती है praise वो वी तो उनकी जो dress है वो हमेशा praise हो वी रहती है she is very kind बहे बहुत जादा दयालू है दयालू का मतलब जो नम जो नमर दिल की होते है उसको बोलते है and gentle और क्या है सब भी है सब भी का मतलब होता पड़ी लिखी हर qualities उनके गुन के से है किसके अनिता गुप्ता के my mother is fair जो मेरी मा है वो fair है fair complexion complexion का मतलब क्या होता इसका मतलब होता है rung क्या होता है rung तो मेरी जो मा है वो गोरे रंग की है complexion का मतलब होता rung see is smart वह smart है and active और क्या है active है see is religious वह धार्मिक है धार्मिक minded to तो वह धार्मिक minded to मतलब धर्म को जादा मानती है see is an idle mother देखे बोबिल से पहले इस पर क्या आगिया है n आगिया है नहीं तो यहां पर क्या आता यह आता so see is an idle mother वह एक आदर्सवादी mother है हू का मतलब होता जो cares जो देखभल करती है फिर से present का indefinite sentence बर्मागिया as तो वह देखभल करती है या जो देखभल करती है and loves और प्यार करती है her children अपनी बच्चों से she is fond of reading तो पढ़ाई की सोकीन है and singing और गान गाने की मतलब सिंगी करने की सोकीन है next वाली heading है जो conclusion आती है conclusion का मतलब अनिसकर से निचोड तो पूरे के पूरे essay का निचोड बताया जाएगा इसके essay के बारे बताया जाएगा my mother is an ideal my mother is an ideal lady जो मेरी मा है एक आदर्स वादी औरत है आदर्स को जाद मानती है she is an excellent वहे एक बहुत अच्छी कूख है कूख का मतलब होता है जो रसोई होता है जो खाना अच्छा बनाती है उसको बोलते हैं कूख तो वहे बहुत अच्छी कूख है लगान अच्छी बनाती है she is always वहे हमिशा busy रहती है व्यास रहती है in doing कुछ न कुछ करने में one thing किसी का उनको she hates वहे नफरत करती है देख सबसे ज़्यादा sentence चलता present का indefinite या present का simple तो वहे नफरत करती है telling lies जोट बोलने से तो वह जोट बोलने से नफरत करती है she is very वहे बहुत ज़्यादा sweet tempered sweet tempered का मतवता प्यारे स्वेभाप की है यह अच्छे मिजास की है I am proud of her देखे proud के बाद मा of reposition आती है तो मैं उन पर गर्व करती हूँ ऐसा किस न बोला है रादा गुप्ता न बोला है अनीता गुप्ता के बारे में तो देखे इसके transition के लिए आपको यह मिनिंग याद होने जीए जैसे की आया है introduction का मतवत प्रस्तावना read का मतवत पढ़ना होता है eldest का मतवत होता है सबसा बड़ा यह सबसा बड़ी यह superlative degree है और यह है daughter क्या होता है यह पुत्री होती है बीटी होती है educated का मतवत होता सिक्षित होना यह पड़े लिखे होना और behavior ब्याभार होता है religious धार्मिक होता है beliefs बिजवास होता है और wears होता पहनना यह आप जानती है और in winter सरदी में होता है और high thinking अच्छा word है इसको होता होता बड़ी सोच या उची सोच रखना फेर सब जानते हैं फेर कलर के होता है और complexion क्या होता है रंग होता है cares होता देखभाल करना fond होता सोकीन conclusion होता निसकार्स tempered होता है स्वेभाव और hates होता नफरत करना telling lies होता जूट बोलना ये भी अच्छा word है और ये भी अच्छा word है excellent और excellent आता बहुत अच्छे के लिए